हाँ तो भई कैसे हो सब लोग बढ़िया हो ना कॉमेंट्स में जुरूर से बताना हाइपर OS 2.0 का रोल आउट फाइनली और डिवाइस के लिए यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है यानि कि जो अपडेट्स हैं वो और डिवाइस को मिलना स्टार्ट हो चुके हैं यूरोप, गलोबल, इंडिया वगरा के अंदर एंड कुछ डिवाइस को पब्लिकली भी अपडेट मिलने स्टार्ट हो चुके हैं इन सभी चीजों के बारे में इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तो अगर आप चैनल पे पहली बार है तो अभी के अभी सब्सक्राइब कर लो ताकि आप कोई भी अपडेट को मिस ना कर सको एंड वीडियो पे 200 लाइक्स का टार्गेट है आई होप आप इसको जरूर से कंप्लीट करोगे सबसे पहले हम बात करते हैं अफिशर रिलीस शिड्यूल की यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे नुवेंबर में रेड्मी नोट 13 सीरीज और पोको X6 सीरीज यहाँ पे है और F सीरीज है और एक M6 प्रो यहाँ पे इंक्लिवड किया था इनको अपडेट मिल जाना चाहिए था expected यहाँ पे लिखा है बट भाई almost आधा दिसेंबर निकल चुका है बट इन में से सिर्फ इन सीरीज को मिलना स्टार्ट हुआ है कुछ को वैसे सभी को मिलना स्टार्ट हो चुका है बट कुछ ऐसे फोन्स है for example Xiaomi 14T बिल्कुल लेटस्ट जो डिवाइस है इसको अभी प्रॉपरली पब्लिक रिलीज देखने को नहीं मिला और इधर अगर आप देखोगे तो इधर Redmi Note 13 सीरीज पूरी खाली है बट फाइनली इनकी भी जो है स्टार्टिंग हो चुकी है हमाँ आपको वीडियो में आगे बताता हूँ कौन सा डिवाइस है कब तक आपके फोन में जो अपडेट है वो आपको देखने को मिलेगा उसके बाद दिसेंबर वाले हैं इनको तो आप मान के चलो अगर आप यहाँ पे ग्लोबल इंडिया में यूज करे हो तो भाई आपको जनुवरी 2025 के अंदर ही जो है अपडेट्स देखने को मिलेंगे इन सारे फोन्स के लिए प्रॉपर अगर आप जो है रोल आउट अगर पूछना चाते हो न यह जो डिवाइस हैं और कल मैंने आपको बताया भी था कौन सा डिवाइस अलिजिबल नहीं है इन डिवाइस हाइपर वेस 2.0 के अपडेट के लिए वो वीडिया आप जरूर से बाच कर लेना आज की वीडियो के अंदर मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे जो अपडेट्स रोल आउट स्टार्ट हो चुके है न उसके बारे में और यह जो अपडेट्स है वो काफी शॉकिंग है क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे Redmi Note 13 Pro 5G है और जो Poco X6 5G सेम डिवाइस है रिब्रेंडिड वर्जन है एक दूसरे के इसको HyperOS 2.0 का फर्स्ट अपडेट मिलना स्टार्ट हो चुका है यह यह यूरोप के अंदर है यहाँ पे EU अगर आप जहां से देखोगे तो यह यूरोप को रिपर्जेंड करता है 5.5 GB का यहाँ पे साइस है 2.0.2.0 यहाँ पे जो है इसका वर्जन है बाकि Alive Design Philosophy HyperCore है HyperConnect का भी Option है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है तो Change Log में Almost सारे Features है अब इसके Features भाई आपके उपर डिपेंड करता है अगर आपको HyperOS 1 में यह पेड का जो है Features है वो Officially बताने वाला हूँ वीडियो आएगी उसके लिए जरूर से सबस्क्राइब करके रखो सारे Features में आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ अब देखो मेरे को बता है Poco X6 Pro Series वाले या फिर X6 Pro के काफी जाए यूजर्स है वो पूछ रहे होंगी कि Update ह रोल आउट मिलेगा गलोबल के अंदर एंड मेरे को नहीं पता भाई कब आपके फॉन में क्या exact date होगी क्यूंकि कोई यहाँ पर release जो schedule हमें देखने को मिलता है उसके accordingly कोई भी update यहाँ पर जो है रोल आउट नहीं किया जा रहा क्यूंकि अगर आप ध्यान से देखोगे त अल्मोस्ट सभी phones के अंदर यह update आना स्टार्ट हो चुका है अगर आप Redmi Note 13 4G global variant यूज करते हो तो यह आप update कर सकते हो probably यह public release हो चुका है बाकी कल यहाँ पर Xiaomi 13T के अंदर भी नए update आ चुका है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हो beta test को इसका जो वरना वो भी same 2.0.2.0 है और Android 15 based है यह global वाला है 5.9 GB है यह एक flagship phone है तो इसके अंदर almost सारे features आपको देखने को मिल जाएंगे और एक और अपडेट देता हूँ यह वीडियो मैंने डाला था HyperOS Dark Theme का तो यह जो theme है वो available हो चुका है यहाँ पर theme store के उपर मैंने link वगरा यहाँ पर paste कर दिया है तो अपडेट है था रेड्मी 13 या फिर Poco M6 यहाँ पर आप देख सकते हो इसके लिए भी यहाँ पर जो है गलोबल में एक अपडेट रोल आउट हो चुका है तो यह तीन ऐसे phones है जिनके लिए नए अपडेट से यहाँ पर शामी ने रोल आउट कर दिया है और X6 Pro हो रेड्म X6 Pro Series है उसको भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा एंड एक्चुल में जो रोल आउट है पबलिक वाला वो जनवरी 2025 के अंदर ही टेक प्लेस करेगा इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है बाकी मैं टाइम लाइन जो रिलीज डिबाइसिस है चाइना वगरा के गलोबल के इं क्यों सा फोन आप यूज करें कि आपको 2.0 का अपडेट मिला है वो आप कॉमेंट्स में बता सकते हैं